36 गड़ के अंबिकापुर में कोरोना के 30 लहर और कोविड-19 के नए वेरियंट ओमी क्रोन को देखते हुए सरगुजा जिलाप्रशासन ने अपनी तयारी शुरू कर दी है जिसके लिए जिलास्तर पर मॉनिटरिंग सेल का गठन किया गया जिसका संचारन कलेक्टेट परिसर के अंदर कॉंपोजिट बिल्डिंग के रूम नंबर 6 से किया जाएगा और जिलाप्रशासन 24 गंटे सतत प्रयास और निगरानी के लिए कंच्रोल रूम नंबर भी जारी कर चुकी है वहीं मॉनिटरिंग सेल में सरगुजा कलेक्टर ने विवस्ताओं का जाइजा लेते हुए बिंदू पर सतत निगरानी के निर्देश दिये साथ ही निगरानी के लिए नॉडल अधिकारी भी नियूप दिये गए है अभी वीडियो कॉंफरेंसिंग में कुछ निर्देश दिये गए हैं जिसमें उनके दोर यह बताया गया है कि कोविड के लिए कंट्रोल रूम एक रहेगा और टेस्टिंग के लिए होम आइसलेशन के लिए कंटेन्मेंट जून के लिए नॉडल ऑफिसर्स रहेंगे हमारा जो कंट्रोल रूम रहेगा उसके नंबर सभी को दिये जाएंगे मीडिया का माध्यम से सभी पुब्लिक को बताई जागी इसमें किसी को भी कोविड के विसमें कोई भी बात जाननी हो करने हो कोई सुचना देनी हो कि दिया जाएगा तो उसी के दौत हम लोगों नभी यहां कलक्ट्रेट में कमाइंट बिल्डिंग में एक कोविड कंट्रोल रूम स्टेबलिस किया है जो 24 घंटे काम करेगा और इसके दो नंबर भी आपनों को माध्यम से जारी कर रहे हैं चोरीस घंटे हमारे स्टाफ रहें की जो किसी बीए तरह सूचना के लिए किसी बीति जनकारी के लिए यहां मौजूद रहेंगे इसके αलावा अस्पतालों में जो प्यसेंट आएंगे उनको एडिमिट करवाने के लिए या तजएंग को बढ़ाने के लिए उसके लिए हम पालन के जा रहा है